Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर रिलेटेड जनरल नॉलेज की, जो मंडी निरीक्षक में आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा और सब इंस्पेक्टर के लिए भी काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है यह वीडियो, इसलिए आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और ये सभी जो क्वेश्चन है वो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर लाए हुए हैं और इसमें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंप्यूटर से। और इसमें आपकी हिंदी से भी हम क्वेश्चन ले आए हैं और जो भी इसका जो है तीसरा पार्ट इंग्लिश का भी इसमें है। तो इस प्रकार से तीन पार्ट इसमें हमने बनाए हैं और इस प्रकार के और भी वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। मंडी निरीक्षक में विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जा रहे हैं और कंप्यूटर से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उन सभी क्वेश्चनों के इसमें हम देख सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो का आप अंत तक रहेगा, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारा जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। चलिए, पहला क्वेश्चन ये आया था कि खाली स्थान का उपयोग प्रारंभिक कंप्यूटरों में इनपुट माध्यम के रूप में किया जाता है, इसका आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि पंच कार्ड जो होता है। पंच कार्ड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि पंच कार्ड का उपयोग क्या है, इनके बारे में भी पेपर कार्ड, वैक्यूम ट्यूब और ट्रांजिस्टर। इसका राइट आंसर हो जाएगा कि खाली स्थान का उपयोग प्रारंभिक कंप्यूटर में इनपुट के माध्यम के रूप में किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंच कार्ड का उपयोग प्रारंभिक कंप्यूटरों में इनपुट के माध्यम से किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं पर्सनल कंप्यूटर निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पर्सनल कंप्यूटर जो है निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है, तो दूसरा का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि माइक्रो कंप्यूटर का। आप इसे याद रखेंगे, माइक्रो कंप्यूटर का है। पर्सनल कंप्यूटर निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है, तो माइक्रो कंप्यूटर का है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महंगी मेमोरी है। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महंगी मेमोरी है, यह मेमोरी से क्वेश्चन पूछा गया था। आप इसे टेस्ट के रूप में ले सकते हैं और हमें कमेंट में बता सकते हैं कि आपने कितने क्वेश्चनों को सॉल्व किया है। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महंगी मेमोरी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा का बी नंबर, यानी कि ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर एक सबसे महंगी मेमोरी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इंकजेट प्रिंटर खाली स्थान प्रिंटर है, इसको आपको बताना है कि इंकजेट प्रिंटर क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, इंकजेट प्रिंटर एक करेक्टर प्रिंटर है। इस प्रकार से करेक्टर प्रिंटर के रूप में हम इंकजेट प्रिंटर को जानते हैं। और आप इस समझ सकते हैं कि प्रिंटर से क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है, आप इसे अच्छे से याद करेंगे या तैयारी कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वैध लिनक्स वितरण है, यह देखिए कंप्यूटर का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन के अंतर्गत आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में कौन सा वैध लिनक्स वितरण नहीं है, तो इसका पांचवा का राइट आंसर आपका डी नंबर होगा, यानी कि लाइव एक्स। लाइव एक्स क्या होता है, एक वैध लिनक्स वितरण नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि पेज के केंद्र में कंटेंट को संरेखित करने के लिए एम एस वर्ड में शॉर्टकट कुंजी क्या है।
इसका राइट आंसर छठा का ये नंबर होगा कंट्रोल प्लस सी। पेज के केंद्र में कंटेंट को संरेखित करने के लिए एम एस वर्ड में शॉर्टकट की से क्वेश्चन पूछा जाता है। आप सभी इन कीज को देख लेंगे। कंट्रोल प्लस सी कॉपी होता है, कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग, कंट्रोल प्लस जे का, कंट्रोल प्लस सी का। तो इस प्रकार से आप सभी कीयों को एक बार देख लेंगे, क्योंकि एम एस वर्ड का जो सिलेबस हमसे दिया है उसमें शॉर्टकट की जरूर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि खालिस्तान कंप्यूटर में सेमीकंडक्टर मेमोरी ने चुंबकीय कोर मेमोरी की जगह ले ली है, तो इसका राइट आंसर बताना है आपको। सातवां का राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि fourth generation. Fourth generation computer में सेमीकंडक्टर मेमोरी ने चुंबकीय कोर मेमोरी की जगह ली हुई है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ जनरेशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस एच दबाने प्रेस करने पर प्रेस करने पर क्या खुलता है, इसमें आपको बताना है। तो एम एस वर्ड में control plus H, M S Word से काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एम एस वर्ड को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि find and replace dialog box खुलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि I P six में I P address का साइज क्या है, इसको बताना है। तो इसका नाइन का डी नंबर राइट होगा, यानी कि 128 बीट होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, 128 बीट होगा। I P V six में I P address का साइज क्या होता है, 128 बीट होता है। तो आप इसे भी याद करेंगे या तैयारी करते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनिमेशन में मार्फिंग की प्रक्रिया। एनिमेशन में मार्फिंग की प्रक्रिया क्या कहलाता है? एनिमेशन से हर बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है और इस प्रकार के क्वेश्चन हमेशा बनते रहे हैं। अगर हम मार्फिंग की प्रक्रिया को हम इसको बताएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेन का, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी चित्र का आकार बदलना एनिमेशन में मार्फिंग की प्रक्रिया कहलाता है। और एनिमेशन की प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत किसी भी निर्जीव जीव को वह सचित्र रूप से सजीव बनाने का वर्णन करता है, जिनमें एनिमेशन कहते हैं। तो हर एग्जाम में एनिमेशन से एक दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसे आप देख सकते हैं। और हमें प्लीज़ ज़रूर बताएं कि आपने इतने क्वेश्चन में कितने क्वेश्चनों को सॉल्व किया है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंडों को भी शेयर करें और हमारा इसी प्रकार से सहयोग कर सकते हैं आप एक सब्सक्राइब और एक लाइक देकर। निम्नलिखित में से कौन सा वेब सर्च इंजन का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा वेब सर्च इंजन का कार्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह का इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि सूचना प्रदर्शित करना। सूचना प्रदर्शित करना क्या है? एक वेब सर्च इंजन का कार्य नहीं है। निम्नलिखित में कौन सा वेब सर्च इंजन का कार्य नहीं है? तो सूचना प्रदर्शित करना। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं निम्नलिखित कथनों में से सही और गलत की पहचान कीजिए। ड्रम प्रिंटर इम्पैक्ट प्रिंटर का एक उदाहरण है। फ्लोटर का उपयोग वेक्टर ग्राफिक को प्रिंट करने के लिए किया जाता है। इसमें आपको कथन गलत या सही छांटना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, एक सही है और दूसरा सही सही है। तो यहाँ पर ड्रम प्रिंटर जो होता है वह इम्पैक्ट प्रिंटर का एक उदाहरण है। दूसरा होता है फ्लोटर का उपयोग वेक्टर ग्राफिक्स को प्रिंट करने के लिए भी किया जाता है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, यानी कि थर्टन का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी केवल दो, केवल दो इसमें है। ऑप्टिकल डिस्क मेमोरी का एक उदाहरण है, तो आप इसे देख सकते हैं। ऑप्टिकल डिस्क में मेन मेमोरी का एक उदाहरण है, तो आप इसे ले सकते हैं सही में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, इसके बताएंगे। फोर्टीन का आपका हो जाएगा डी नंबर राइट होगा, यानी कि एक और दो क्या है, सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एम एस पावर पॉइंट सिक्सटीन में, एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में स्लाइड शॉर्ट रिव्यू मेनू के अंतर्गत है। और एम एस पावर पॉइंट में क्या होता है, स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ नाइन कुंजी की का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि निम्नलिखित कथनों में से सही और गलत की पहचान करें, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन का बी नंबर राइट होगा आपका, यानी कि एक गलत है और दूसरा सही है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित कथनों में से सही और गलत की पहचान करें। मलवेयर का मतलब मलेशियस हार्डवेयर से है और वुड सेक्टर वायरस एक प्रकार का वायरस है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक ना, मलवेयर का मतलब मलेशियस हार्डवेयर है, हार्डवेयर से है और वुड सेक्टर वायरस एक प्रकार का वायरस है, इसका आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतस्थ व्यंजन नहीं है, जिसमें आपको बताना है कि अंतस्थ व्यंजन नहीं है। हिंदी का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो व्यंजन से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है हर एग्जाम में। इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का डी नंबर राइट होगा, यानी कि ह, ह एक क्या है, अंतस्थ व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं मोहन आया किस प्रकार का वाक्य है। तो इस प्रकार से वाक्य से एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनमें सेवनटीन का इसका राइट आंसर होता है मोहन आया किस प्रकार का वाक्य है, तो सेवनटीन का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि सामान्य भूतकाल। मोहन आया एक सामान्य भूतकाल कहलाता है। नेक्स्ट बात करता है मैं घड़ा भरता हूँ क्रिया के किस भेद के अंतर्गत आएगा। एटीन का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी सकर्मक क्रिया है। अकर्मक सकर्मक क्रिया के बारे में आपको जरूर पूछा जाता है कि मैं घड़ा भरता हूँ कौन सी क्रिया है, इसके बारे में आप बताइए। तो इस प्रकार की चीज़ें भी होता है। नेक्स्ट है गे प्लस अक का सही संधि रूप क्या होगा। नाइनटीन का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि सकर्मक क्रिया तो मैंने बता दिया। नाइनटीन का बी नंबर। गायक, गायक का जो संधि विच्छेद होता है वह गाय प्लस अक होता है। तो इस प्रकार से आपने देख लिया, यह व्यंजन संधि के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार की चीज़ें भी आप संधि से पढ़ सकते हैं, क्योंकि संधि का जो भी पार्ट है उसमें स्वर संधि जो है, व्यंजन संधि है, इस प्रकार से, और विसर्ग संधि है। तीन संधि में से किसी एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इन सभी संधियों को भी हमें पढ़ना चाहिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स में देख पा रहे हैं कि इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इस प्रकार से संधि से हो गया। नेक्स्ट है अर्थालंकार। अलंकार से भी कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। निम्नलिखित में कौन सा अर्थालंकार नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस का डी नंबर, यानी कि अनुप्रास अलंकार। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यह बात हर कोई जानते हैं वाक्य के किस अंश में अशुद्धि है, यानी इक्कीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि जानते हैं। ठीक है, यह बात हर कोई जानते हैं वाक्य में किस अंश में अशुद्धि है, तो हम जानते हैं। अमावट में कौन सा प्रत्यय लगा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाईस का बी नंबर, यानी कि आवट प्रत्यय लगा हुआ है। अमावट में आवट प्रत्यय लगा हुआ है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि तेंदुआ, चिड़िया, कटोरा, खिड़की आदि शब्द निम्नलिखित में से किस वर्ग से है? तो तेईस का इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा देशज। ठीक है, तेंदुआ, चिड़िया, कटोरा, खिड़की आदि शब्द निम्नलिखित में से किस वर्ग में आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेईस का सी नंबर, यानी कि देशज से आता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द अन्य तीन शब्दों का पर्यायवाची नहीं है? तो चौबीस का इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि लोक। जो लोक है वह पर्यायवाची नहीं है तीन शब्दों का, जैसे विश्राम है, आराम है और चैन क्या है, वह आराम का ही विश्राम और चैन यह पर्यायवाची है, जबकि लोक पर्यायवाची नहीं है। सावन हरे न भादो सुख, इस प्रकार से लोकोक्ति का सही अर्थ बताइए। सावन हरे न भादो सुखो लोकोक्ति का सही अर्थ है। पच्चीस का इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि सदा एक ही दशा में होना। ठीक है, लोकोक्तियों का सही अर्थ होता है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं जनरल इंग्लिश से विथ ग्रामर से इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो छब्बीसवें के हम देखने वाले हैं कि इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे। Choose the following option that is the masculine from the bride. Bride जो है एक इसका ब्राइड का बताना है, इसमें मस्कुलिन जेंडर के अंतर्गत क्या होगा। इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। इस प्रकार से जेंडर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। छब्बीस का राइट आंसर बी नंबर होगा, ग्रूम हो जाएगा, ब्राइड का ग्रूम हो जाएगा। Choose the option that can fill the blanks correctly. The soldier खाली स्थान स्मार्टली ड्यूरिंग द परेड। ठीक है, सत्ताईस का इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, यानी कि marched, marched smartly during the क्या होता है पैरेड हो जाएगा। Choose the option that can fill the blank correctly. It is the likely खाली स्थान the award with the announced today. तो इसका अट्ठाईस का राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि दैट, दैट का प्रयोग किया जाता है। दैट द क्या होता है award will announced today. Next question है चूज द क्या होता है option that can fill in the blanks, fill the blank currently at the science experiment at the fair were conducted the student. Twenty nine का इसका राइट आंसर हो जाएगा उनतीस का इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि बाई का प्रयोग यहाँ पर होगा। तो इस प्रकार से करेक्टली प्रीपोजिशन जो है चूज करने के लिए आपको दिए रहते हैं, तो इस प्रकार के प्रीपोजिशन को भी आप अच्छे से तैयारी करेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं choose the option that is the correct passive from the sentence. तीस का इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कि as there is the strong water will be क्या होता है सप्लाइड बाय टैंकर। तो इस प्रकार से करेक्ट पैसिव वॉइस सेंटेंस और एक्टिव वॉइस सेंटेंस भी आते हैं। Choose the option that is the correct indirect form of sentence. Mother said to her son get the क्या होता है इमीडिएटली और you will the school bus. तो इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा इसका ए नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ये mother ordered the son get the क्या होता है इमीडिएटली और would miss you school bus. Next हम बात करते हैं कि choose the option that is the synonyms of the game the word. तो इस प्रकार से साइनोनिम्स से भी एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है और एंटोनिम से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी टू, का बी नंबर होगा, यानी कि ओवरनाइट। इसी प्रकार के नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE GROUP को भी आप वहां पर देख सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आपको वहां पर MK KNOWLEDGE GROUP capital letter में आपको वहां पर टाइप करना है, कैपिटल लेटर में टाइप करेंगे। PDF वगैरह भी उपलब्ध हम कराते हैं समय समय पर। करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन वहाँ पर देखने को आपको मिलता है। इस प्रकार के नए नए वीडियो हमारे देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।